राजस्तान में लोकसवा चुनाफ के बार भी विजेपी की सियासत में हलचल मची हुए विजेपी का टारगेट अब पाच विधान सवा सीटों पर होने वाले उप्चुनाफ पटी का हुआ है किदर विजेपी के पूर्फ प्रिदेश अद्यक सतीश पूनिया को हरियाना का विजेपी प्रिभारी बनाया गया राजनीतिक जानकार इसे पूनिया को राजस्तान की राजनीती से दूर करने का मतलब निकाल रहे हैं महीं भाजपा के पूर्ग नेतर पृतिपक्ष राजे राठोर को लेकर भी जमकर सियासी चर्चा बनी हुई नमस्कार में शेख जोया आप देख रहे हैं दनगरी नीज राठोर का राजनीतिक भविश्य और अगली भूमी का क्या होगी इसको लेकर भी कयास लगाए जो आ रहे हैं सियासत में सवाल घूम रहे हैं कि पूनिया को हरियाना का प्रदेश फिर्भारी बनाए गया लेकिन विधान सबचुनाव हानने के बाद राठोर का राजनीतिक भवनवास सब समापत होगा आखिर उनका नंबर कब आएगा इसको लेकर भी काफी चर्चाय चल रहे हैं बता दें कि राजेस्थान विजेपी के दोनों दिगज नेता सतीश पूनिया और राजेंद राठोर विधान सबचुनाव हार गए थे इसके को लेकर सियासत में जम कर हलचल मची राजवितिक जानकार दोनों की मुलाकात को लेकर उनकी अगली भूमी का के कयास लगाने लग गए हाला कि सतीश पूनिया की महनत रंग लाए और उन्हें हरियाना विजेपी का प्रदेश तृभारी बनाया गया लेकिन अभी भी राज राजवितिक भविश्य क्या होगा इस पर पूनिया बोले कि आजकल की राजवितिक तीन सो पेसक दिन की हो गई है कोई भी व्यक्ति खाली नहीं रहता इसके लिए पार्टी उस व्यक्तिक योगता के अनुतार उसे जरूर काम देती उन्होंने संभावना जटाए कि राट सना सीट पर विजए पी के सांसत रही चुके रहूल कस्वा ने अपना टिकेट कतने के पीछे राटोर का हाथ बताया ब्चम कर बावाल्वाल भी कि चुना पर Chopin के सुमीधनन सरस्वती दिविसिंगा भाती संबिज़ेपी की नेटाओं ने भी जम कर धे नहीं ने भी राह और को कसुर्वार बताते हुए कहा कि चुरू सीट की वज़ा से ही बीजेपी को अन्ने सीटों पर भी नुक्सान पहुंचा है ऐसे तमाम और खबरों के लिए देखते रहें दनगरी न्यूस शुक्रिया